नमस्कार डेली न्यूज की ट्रेवल सिरीज में आज हम आपको एक ऐसी जगह लेकर जाएंगे जिसकी खुबसूर्ती को देखकर आप हैरान रह जाएंगे जी हाँ ये खुबसूर्ती और समरत इतियास को अपने आप में समेटे पूरी सिक्किम का एकसा है अरितार लुभावनी जील, घने जंगल, खुबसूर्त पाडियां और चावल के खेतियां आने वाले सैलानियों को स्वर्ग में होने का अबास कराते हैं प्रकरती की गोद में बसे अरितार में सुबह का नजारा लोगों को अच्रज में डाल देने वाला होता है लेकिन यहां की खुबसूर्ती को देख अच्छे अच्छे जगाए भी मात खा जाती हैं सिक्किम के रोंगली तैसील में पढ़ने वाला अरितार इमाले के किनारे पर बसा है गंग्टोक से पाक योग या रंगपो होते वे यहां पहुशने के लिए चार घंटे ड्राइव करनी पढ़ती है अरितार सिक्किम से काफी कटा हुआ है और इसकी सीमा कंचन जंगापार से लगती है 1904 में भारत तिबबत वियापार समझोते से अरितार को प्रसिद्धी मिली सिक्किम में जब नई सडक का निर्मान किया जाने लगा तो तिबबतियों के मन में शंका पैदा हुई और इसके चलते यहाँ पर यह चड़िया तिबबतियों ने सिक्किम में बना जेले पला के निकट लिंक्टू पर कबजा कर लिया के बाद लाडियं के नेततु में तिबबतियों से एक संदी की गई इसका उद्देश्य तिबबत में बिटिश के व्यापारी खितों की रक्षा करना था व्यापार का मार्ग नतुला पास, रहनाक, अरितार और जालक होते हुए दार्जलिंग इस्तित कालिमपोग और पैंडोंग से होकर जाता है अप्रेल के अंतिया मई की शुरुआद में अरितार में हर साल लपोखरी टूरिजम फेस्टिवल का आयोजन भी किया जाता है अडवंचर को पसंद करने वाले लोग इस फेस्टिवल की और खुब आकरशित होते हैं यहां बोटिंग, गुरसवारी, परंपागत, तीरंदाजी, परतियोगिता और पाहडियों पर छोटे ट्रेकिंग का आनंद लिया जाता है इतना ही नहीं, अडवंचर के लिए यहां रोक क्लाइंबिंग का भी खुब क्रेज है अरितार की जातिय संसकति और भोजन ने इसे विश्व भर के प्रियटको के बीच लोकप्रिय बना दिया है फेस्टिवल के दोरान यहां इस्तानिय स्वादिष्ट भोजन के अलावा आग पर पके मास और इस्तानिय शराब प्रियटको को भी परोसा जाता है अगर आप प्रकर्ति और एटवंचर को पसंद करते हैं तो अरितार गूमना आपको कभी नहीं खलेगा यहां गूमने के दोरान आप सुन्दर जंगल, लंबे-लंबे व्रश और विशाल पाढ़ियों का अनन्द भी ले सकते हैं धन्यवाद